साथ हैं नीलेश कुमार जी, स्वागत है सर आपका।
नमस्कार।
जी, अप्रैल यानी कि जो आने वाला महीना है अप्रैल, उसके बारे में जो जानकारी है वो अपने व्यूअर्स के साथ साझा करेंगे, क्योंकि बहुत सारे ग्रह जो है वो ट्रांजिट करने जा रहे हैं और बहुत सारी राशियों के लिए बहुत कुछ लेकर भी आए हैं, बहुत सारी राशियों को सावधान करने आए हैं और बहुत सारी राशियां ऐसी भी होंगी जिन्हें फायदा मिलेगा और बहुत सारी राशियां ऐसी भी होंगी कि उन्हें इन, इन कुछ चीज़ों को लेकर सचेत भी रहना पड़ेगा।
जी। बिल्कुल।
वो सारी जानकारी हम यहाँ से यहाँ पर आपके साथ जुड़कर व्यूअर्स को देंगे। तो सबसे पहले मैं यही जानना चाहूंगी कि कौन से ग्रह जो हैं वो अप्रैल में ट्रांजिट करने जा रहे हैं।
नेहा, सबसे पहली बात तो यह है कि यह कार्यक्रम शुरू करने से पहले कुछ जब ग्रहों का गोचर होता है या राशि परिवर्तन करते हैं तो सामान्य तौर पर एस्ट्रोलॉजर की बात सुनकर लोग डर जाते हैं कि मेरे पर तो शनि आ रहा है, मुझ पर केतु आ रहा है, मेरे पर राहु का प्रभाव बढ़ जाएगा, मेरे पे मंगल का प्रभाव नेगेटिव हो जाएगा। इस नेगेटिविटी को पहले ख़त्म कीजिए। सबसे पहले यदि कोई फेयर है तो उस फेयर का पॉजिटिव यूज़ करना है, इसको यूज़फुल फेयर बनाना है, इससे डरना नहीं है, क्योंकि जो लाइफ में होना है वो होकर रहेगा, ये सिद्धांत है लाइफ का।
जी।
लेकिन यदि आप डर जाते हैं, यदि आप मन में बैठा लेते हैं कि फ़लाँ ग्रह मेरे विपरीत आ गया है या फ़लाँ सिचुएशन मेरे विपरीत आ गई है, तो फिर आप उस चीज़ को थोड़ा सा डर के चक्कर में ही आपका काम जो है थोड़ा कई बार रिजल्ट्स ख़राब हो जाते हैं या आपका अपना एफर्ट उस लेवल का नहीं रह पाता। इसलिए सबसे पहली बात तो ये है कि डरना नहीं है किसी भी हाल में किसी भी ग्रह के परिवर्तन से। दूसरा नेहा, शनि जो है वो राशि परिवर्तन करेंगे अप्रैल में।
जी।
अप्रैल में ज़्यादा सारे ही ग्रह राशि परिवर्तन करेंगे। शनि इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि दो अप्रैल को शनि जो है वो आ, इसका जो संवत शुरू होने जा रहा है नया दो अप्रैल को, शनि इस साल के राजा हैं।
जी।
तो संवत के जब राजा शनि होते हैं तो सामान्य तौर पर स्थितियां थोड़ी सी एडवर्स होती हैं। यदि हम क्रॉप पैटर्न की बात करेंगे, प्रोडक्शन की बात करेंगे, ग्लोबल शांति की बात करेंगे या इन्फ्लेशन की बात करेंगे या फिर लेबर क्लास से जुड़ी समस्याएं हैं उनकी बात करेंगे, तो ये सारी चीज़ें इनको शनि रिप्रेजेंट करता है। तो जब शनि संवत के राजा हैं तो इन सारी चीज़ों में हमें कहीं ना कहीं इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। लेकिन इसके बावजूद कुछ अच्छे गोचर भी होंगे जिसका फ़ायदा भी मिलेगा। तो दो अप्रैल को संवत शुरू होगा, उसके बाद नेहा सात अप्रैल को मंगल राशि परिवर्तन करेंगे। मंगल इस समय शनि के साथ युति में है, वो राशि परिवर्तन करके कुंभ राशि में चले जाएंगे। अगेन वो शनि की राशि है, मंगल अपने दुश्मन ग्रह की राशि में ही रहेंगे। इसके बाद बुध जो इस समय नीच राशि में चल रहे हैं, बुध का राशि परिवर्तन हो जाएगा आठ अप्रैल को। बुध अस्त चल रहे हैं, बुध उदय भी हो जाएंगे। गुरु अभी दो दिन पहले ही उदय हुए हैं। बुध का उदय होना एक तरीके से अच्छा है, बुध का नीच राशि से निकल जाना एक तरीके से अच्छा है। ये कारोबारी स्थितियों को थोड़ा सा बेटर करेगा। इसके बाद जो अगला गोचर होने जा रहा है वो राहु केतु का नया गोचर होने जा रहा है। ये सबसे बड़ी रिलीफ देने वाला गोचर है।
जी।
इसका कारण यह है कि राहु केतु सामान्य तौर पर तीन राशि और दो राशि, ये अलग अलग सिद्धांत हैं, दोनों में उच्च के प्रभाव देते हैं। तो जब ये उच्च की स्थिति में थे, पिछले तीन साल में हमने देखा है जिस तरीके से कोरोना ने पूरी दुनिया में हाहाकार मचाया, या उसके बाद ये जो स्थिति चल रही है यूक्रेन और रशिया वाली, ये सारी चीज़ें अब वाइंड अप हो जाएंगी।
जी।
नेगेटिव फोर्सेस का इन्फ्लुएंस अब कम होने वाला है, पॉजिटिव फोर्सेस का इन्फ्लुएंस अब दोबारा एक बार से बढ़ेगा। पॉजिटिव फोर्सेस से मेरा मतलब यह है कि पॉजिटिव ग्रह दोबारा फोर्स में आ जाएंगे। इसका कारण यह है कि बारह को जैसे ही राहु केतु राशि परिवर्तन करेंगे, उसके अगले ही दिन तेरह अप्रैल को गुरु राशि परिवर्तन करके अपनी राशि में आ जाएंगे। गुरु इस समय शनि की राशि में थे। गुरु अपनी राशि में जब होते हैं तो काफ़ी अच्छे फल करते हैं, क्योंकि गुरु फाइनेंस के कारक हैं, गुरु समृद्धि के कारक हैं, गुरु अध्यात्म के कारक हैं, गुरु पॉजिटिविटी के कारक हैं। तो सारी जगह पर पॉजिटिविटी फैलाने का काम गुरु निश्चित तौर पर करेंगे इस पूरा साल में। और क्योंकि गुरु अस्त नहीं होने जा रहा है इस संवत के दौरान, तो ये चीज़ें काफ़ी हद तक ठीक रहेंगी। शुक्र का राशि परिवर्तन हो रहा है, शुक्र सत्ताईस अप्रैल को राशि परिवर्तन कर, इस अप्रैल इस इस सारे राशि परिवर्तनों का जो है असर निश्चित तौर पर आ, सामने आएगा। चंद्रमा वैसे ही ढाई दिन बाद राशि परिवर्तन कर लेते हैं, चौदह अप्रैल को सूर्य का भी राशि परिवर्तन होगा। तो अल्टीमेटली सारे ग्रह एक महीने में राशि परिवर्तन करेंगे, तो उसका निश्चित तौर पर हम सब जातकों पर, चाहे आपकी राशि कोई भी है, उसका असर देखने को मिलेगा।
जी सर, जैसे आपने कहा कि शनि भी राशि परिवर्तन करेंगे, यानी कि कुछ लोगों पर ढैया या साढ़े सती भी शुरू होगी, इसका मतलब?
हाँ जी बिल्कुल, जैसे धनु राशि के ऊपर इस समय साढ़े साती का आखिरी फेज चल रहा है, जैसे ही मकर राशि से शनि कुंभ राशि की तरफ जाएंगे तो ये साढ़े साती का असर खत्म हो जाएगा।
जी।
कुंभ राशि में जाते ही शनि के, शनि की हालांकि कुंभ राशि अपनी राशि है, लेकिन धनु राशि से वो तीसरे भाव में चले जाएंगे, तो वो साढ़े साती के प्रभाव से धनु राशि की मुक्ति हो जाएगी। लेकिन इसके साथ ही इसके साथ साथ नेहा जो मिथुन मिथुन राशि है उसके ऊपर शनि की ढैया चल रही है, क्योंकि मिथुन राशि से शनि इस समय अष्टम भाव में चल रहे हैं। तुला राशि है, इस समय शनि तुला राशि के चौथे भाव में चल रहे हैं। तो ये राशियां जो हैं इनको मिथुन, आपका धनु और तुला, ये तीन राशियां हैं जिनको शनि के प्रभाव से मुक्ति मिल जाएगी। और जो राशियां प्रभाव में आने वाली हैं, सबसे पहली बात तो यह है कि मीन राशि से बारहवें भाव में गुरु शनि का गोचर होगा, तो मीन राशि एक तरीके से शनि के प्रभाव में आ जाएगी। और इसके अलावा यदि हम कर्क राशि की बात करते हैं तो कर्क राशि से शनि अष्टम में गोचर करना शुरू कर देंगे, तो कर्क राशि के ऊपर शनि की ढैया शुरू होगी। इसके अलावा यदि हम वृश्चिक की बात करते हैं तो वृश्चिक राशि के लिए भी शनि की ढैया जो है वो शुरू हो जाएगी, यानी कि कर्क, वृश्चिक और मीन राशियां शनि के प्रभाव में आएंगी।
जी। जी।
मिथुन, तुला और आपकी धनु राशि जो है वो शनि के प्रभाव से मुक्त हो जाएगी एक तरह से। इसके अलावा नेहा, जिन राशियों पर शनि की दृष्टि पड़ रही थी, जैसे इस समय शनि दस राशि पर गोचर कर रहे हैं या मकर राशि पर गोचर कर रहे हैं तो तीसरी दृष्टि सीधा पड़ रही थी इसके ऊपर, आपके मीन राशि के ऊपर।
जी।
तो मीन राशि तो खैर साढ़े साती के प्रभाव में आ जाएगी। जहाँ पर कर्क राशि के ऊपर शनि की दृष्टि पड़ रही थी, दृष्टि संबंध हट जाएगा, लेकिन कर्क राशि से ढैया शुरू हो जाएगी। इसी तरह शनि की जो दसवीं दृष्टि पड़ रही थी वो मेष राशि के ऊपर पड़ रही थी, वहाँ से जो है वो स्थिति थोड़ी सी ठीक हो जाएगी। तो जो दसवीं दृष्टि मेष राशि के ऊपर पड़ रही थी, सॉरी आपका तुला राशि के ऊपर पड़ रही थी दसवीं दृष्टि, मैं माफी चाहता हूँ, तुला राशि से दृष्टि का प्रभाव हट जाएगा, तुला राशि से ढैया भी खत्म हो रही है।
जी।
तो तुला राशि जो है वो मोस्ट बेनिफिशियल राशि रह जाएगी यदि हम शनि की बात करते हैं।
जी।
तो इसी तरह से अन्य राशियों के ऊपर भी फर्क पड़ेगा। जब बारह राशि पर आ जाएंगे शनि तो तीसरी दृष्टि वृष राशि के ऊपर पड़ेगी, तो वृष राशि के ऊपर थोड़ा सा शनि का प्रभाव बढ़ना शुरू हो जाएगा। सातवीं दृष्टि नीचे छठे छह राशि जो है कन्या राशि उसके ऊपर पड़ेगी, वहां पर थोड़ा सा प्रभाव जो है वो शुरू हो जाएगा। और जब मीन राशि में रहेंगे शनि तो दसवीं दृष्टि से धनु राशि को देखेंगे, दृष्टि संबंध में हालांकि ये शनि के प्रभाव में रहेंगे, लेकिन साढ़े साती से मुक्ति मिल जाएगी।
जी, यानी कि जैसे नरेश जी आपने कहा कि साढ़े सती से मुक्ति मिल जाएगी। अगर मैं बात करूं धनु राशि की, तो एग्जाम्पल यहाँ पर हम ले रहे हैं कि तो क्या धनु राशि के सभी जातकों से जो जातक हैं वो साढ़े सती से फ्री हो जाएंगे?
देखिए नेहा, इसका एक नियम होता है साढ़े साती का सामान्य तौर पर, जो ज़्यादा कंसिडर नहीं किया जाता या ज़्यादा लोग कंसिडर नहीं करते एस्ट्रोलॉजी में। सामान्य तौर पर आप एस्ट्रोलॉजर के पास जाओगे तो वो आपको बताएंगे कि आपके चंद्रमा से एक घर पहले या एक घर बाद शनि है तो साढ़े साती शुरू होती है, क्योंकि ये एक मंदगामी ग्रह है, एक राशि में ढाई साल रहते हैं। चंद्रमा से एक घर पहले ढाई साल, चंद्रमा के ऊपर से एक ढाई साल और चंद्रमा से अगले घर में ढाई साल। इसको ये बेसिक फॉर्मूला है साढ़े साती का। लेकिन ये डिपेंड करता है कि आपकी कुंडली में चंद्रमा की डिग्री क्या है। नेहा, ये एक्चुअल में फार्मूला ये है कि चंद्रमा की जो डिग्री है आपकी कुंडली में, उससे 45 डिग्री पहले और 45 डिग्री बाद शनि का प्रभाव रहता है। ये एक्चुअल में साढ़े साती की कैलकुलेशन है। लेकिन कई कई एस्ट्रोलॉजर्स जो हैं वो सीधा ही जैसे धनु में से आ, निकले शनि, सॉरी मकर में से निकले, मेष में गए, आ, मीन में गए और सॉरी कुंभ में गए और आपकी साढ़े साती खत्म। लेकिन यदि आप धनु राशि के जातक हैं और आपकी कुंडली में चंद्रमा 28 डिग्री का है तो अभी आपको शनि के प्रभाव से मुक्ति नहीं मिलने जा रही है। आप अपनी कुंडली में चंद्रमा की डिग्री जरूर चेक करिएगा। यदि चंद्रमा 15 डिग्री से ऊपर है, जितने डिग्री ऊपर है उतने महीने आप पर साढ़े साती का प्रभाव रहेगा। समझिए, एक डिग्री एक महीना। मान लीजिए आपकी कुंडली में चंद्रमा धनु राशि में 20 डिग्री का है तो अगले पांच महीने आप अभी भी साढ़े साती के प्रभाव में रहेंगे। पांच महीने बाद डिग्रीकली आपको उससे मुक्ति मिलेगी। तो ये एक्चुअल में फार्मूला है साढ़े साती का, जो नॉर्मल सामान्य तौर पर एस्ट्रोलॉजर को जो है वो कंसिडर नहीं करते।
यदि हम किसी एस्ट्रोलॉजर के पास जाते हैं तो वो डिग्री तो नॉर्मली देखते नहीं है, लगन चार्ट देखते हैं और लगन चार्ट से देखकर ही बता देते हैं कि आपके ऊपर साढ़े साती का प्रभाव शुरू हो गया या खत्म हो गया है। तो इस चीज़ को पर्टिकुलरली देखना है कि चंद्रमा की डिग्री क्या है। यदि चंद्रमा की डिग्री कम है तो साढ़े साती खत्म है पंद्रह से पहले, यदि चंद्रमा की डिग्री पंद्रह से ज़्यादा है तो फिर आप पर साढ़े साती का प्रभाव अभी बना रहेगा। जितने डिग्री ज़्यादा है उतने महीने प्रभाव रहेगा।
जी, यानी कि ये सीधा सीधा कह सकते हैं नरेश जी कि अगर धनु राशि के जातक जो है ये समझ लें कि सभी जातक धनु राशि वाले साढ़े सती से फ्री हैं तो ऐसा नहीं होने वाला है।
आ, नहीं, बिल्कुल मैं वही बता रहा हूँ, सारे जातकों को मुक्ति नहीं मिल रही है शनि के साढ़े साती के प्रभाव से। जिनकी कुंडली में शनि पंद्रह डिग्री से नीचे है उन्हीं धनुराशि के जातकों के लिए साढ़े साती खत्म हुई है। जिनकी कुंडली में पंद्रह डिग्री से एक डिग्री भी ऊपर है वो एक महीने बाद ही खत्म होगी। ये डिपेंड करता है कि आपकी कुंडली में चंद्रमा की डिग्री क्या है।
जी, तो ये बहुत ही अहम जानकारी थी क्योंकि बहुत सारे व्यूअर्स इसी चीज़ में कंफ्यूज हो जाते हैं कि जो धनु राशि वाले जाते हैं, जैसे कि हमारे एस्ट्रोलॉजर्स यहाँ पर बताते हैं कि धनु राशि के जातकों पर से ये प्रभाव कम होने वाला है, तो हम सब वही मान लेते हैं, लेकिन डिग्रीकली या कह लीजिए कि अपनी कुंडलियों के हिसाब से बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो देखने वाली होती हैं। उन चीज़ों को सॉर्ट आउट करने के लिए ही हमारा डेली लाइव होता है जिसमें आप हमारे साथ जुड़ जुड़ सकते हैं।
इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।